Jharkhand B J P के द्वारा प्रत्याशियों के नामों की घोषणा के बाद से BJP में भगदड़ मची हुई है। झारखंड प्रदेश BJP नेतृत्व पर पार्टी के समर्पित नेताओं की उपेक्षा कर पार्टी में बाहरी नेताओं को तरजीह देने का आरोप लगाते हुए कई नेता BJP की सदस्यता त्याग कर अलग अलग पार्टियों का दामन थाम रहे हैं। इस कड़ी में ताजा नाम डॉक्टर लुईस मरांडी समेत अन्य का है। झारखंड मुक्ति मोर्चा के नीति सिद्धांत पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन के मार्गदर्शन और पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष hemant soren के नेतृत्व पर आस्था व्यक्त करते हुए भाजपा नेत्री लुईस मरांडी के साथ पूर्व विधायक घाटशिला लक्ष्मण टुडू, पूर्व विधायक बहरागोड़ा कुणाल सारंगी, सरायकेला विधानसभा क्षेत्र से भाजपा के पूर्व प्रत्याशी गणेश महली, पूर्वी सिंहभूम से भाजपा जिलाध्यक्ष बारी मुर्मू, भाजपा नेता बास्को बेसरा आदि jmm में शामिल हुए। इस अवसर पर पार्टी के केंद्रीय कार्यकारी अध्यक्ष hemant soren ने सभी को पार्टी का अंगवस्त्र पहनाकर पार्टी में शामिल किया। वहीं भाजपा छोड़ jmm का दामन थामने वाले नेताओं ने क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
अभी अभी हम बोल रहे थे कि आज हमने भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर झारखंड मुक्ति मोर्चा का सदस्य सदस्यता ग्रहण किया है या झारखंड मुक्ति मोर्चा परिवार में हम शामिल हो गए हैं। जैसे मेरे सामने एक परिस्थिति सामने आ गई थी कि और पार्टी ने आ, मुझे कहा कि आपको बरहेट से चुनाव लड़ना होगा, तो हमने कहा कि हम बरहेट से चुनाव नहीं लड़ सकते क्योंकि पिछले चौबीस साल से पिछले चौबीस साल से हम दुमका के जनता के सेवा में हम लगे हैं और एक हर हवा पानी ईटा पत्थर हर चीज़ से एक चीर परिचित हम वहाँ से हैं, तो इसीलिए हम वहाँ से चुनाव नहीं लड़ेंगे। और इतना बोलने के बाद भी पार्टी ने घोषणा भी कर दिया घोषणा भी कर दिया और दुमका में आ, किसी और का नाम सामने आ गया। तो इसीलिए आ, हम निर्णय ले लिए कि जब आ, हम अब दुमका से हमें टिकट मिला भी नहीं तो फिर आ, पार्टी से दूर जाने में ही भला है। तो हम ये कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी बोलने के लिए तो बोलती है कि महिला को हम सम्मान देते हैं, लेकिन चौबीस साल से अनवरत पार्टी का हर छोटा बड़ा काम में साथ देने वाले और जनता का सेवा करने वाले महिला को आज इस कदर दरकिनार कर दिया। तो वैसे परिस्थिति में जो हम एक असहाय बेसहारा जैसे हो गए, तो उस परिस्थिति में हेमंत जी से संपर्क हुआ और हेमंत जी जो बहुत ही सहजता से बहुत ही सहजता से उन्होंने हमें स्वीकार किया और अपने परिवार में शामिल किया और मुझे काफ़ी सुकून मिल रहा है।
तो क्या
तो मैम क्या आश्वासन मिल गया है मैम?
मैडम, jmm ज्वाइन करने से पहले BJP से मान मनोबल हुआ कुछ?
कहाँ से आप टिकट मिल गया है, क्या कुछ आश्वासन मिला मैम?
देखिए, अभी तो हम लोगों ने ज्वाइन किया है, अभी हम लोग ज्वाइन किए हैं और देखिए, कोई भी गार्जियन जब होते हैं तो गार्जियन का अपना अधिकार क्षेत्र रहता है कि हम कहाँ कैसे एडजस्ट करें, तो उनको पता है हम लोगों का समस्या क्या है नहीं है। तो बस रात भर का तो मामला है, कल सामने एक एक चीज़ आ जाएगा।
लेकिन ये लोग
देखिए, मेरे लिए ये मेरे घर में वापस आने की वजह से ऐसा है, और जिन कारणों से दिग्भ्रमित होकर कुछ दिनों मुझे अपने परिवार से दूर रहना पड़ा, ये मेरे लिए प्रायश्चित का समय है। मैं अपने झारखंड मुक्ति मोर्चा के सभी सहयोगियों से भी मैं खेद व्यक्त करता हूं। अगर मेरे कारण उन्हें कभी लगा हो कि मैंने कुछ ऐसा व्यवहार किया जिससे उन्हें लगा हो, तो मैं उसके लिए भी खेद व्यक्त करता हूं। और आज परिवार में मेरी वापसी हुई है। मैं hemant soren जी का, कल्पना सोरेन जी का धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने मुझे परिवार में वापस शामिल किया और झारखंड के विकास में जो लड़ाई वो लड़ने जा रहे हैं, उस लड़ाई में सहभागिता करने का उन्होंने मुझे सौभाग्य दिया।
जिस तरह चंपाई सोरेन जी ने भारतीय जनता पार्टी में आने के बाद जिस तरह चंद दिनों में आके संगठन को हाईजेक करना, इसके कारण हमने पार्टी से त्याग देकर आज झारखंड मुक्ति मोर्चा का सदस्यता हमने ज्वाइन किया है। और आगे पार्टी जो तय करेगा, पार्टी का जो आदेश होगा उस आदेश के अनुसार हम लोग आगे काम करेंगे।
अच्छा गणेश दा, बहुत लोग आए हैं सरायकेला से, तो कौन लड़ेगा चुनाव?
देखिए, तो आपको हेमंत दा को तय करना किसको चुनाव लड़ाना है, तो हम लोग पार्टी में अब सम्मिलित हो गए हैं, पार्टी का सदस्यता ग्रहण किए हैं। आगे दादा का जो आदेश होगा उसको हम लोग पालन करेंगे। चलिए।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।